हलो दोस्तों नमस्कार, 27 जुलाई की एक लास है, टाइटल है डिटोरियल का, रिजिलियंट बड़ जस्ट, तो देखें, रिजिलियंट जो है, इसके दो मतलब होते हैं, अब यहां कौन सा मतलब बैठेगा, वो तो हम सेंटेंज जब पढ़ेंगे, पूरा परेगराब तब समझ में आएगा, फिलाल आप लिख लीजिए, रिजिलियंट के दो मतलब होते हैं, पहली बात तो यह एक एजेक्टिव है, इसका मतलब तफ या हार्ड भी होता है, सक्त को बोलते हैं, जो तफ हो, हार्ड हो, यह भी होता है, और दूसरा इसका मीनिंग जो है, यह तो लचीला, तो लचीला भी हो सकता है, और सक्त भी हो सकता है, दोनों ही मीनिंग कनवे करता है, कौन, रिजिलियंट, जस्ट का मतलब है क्या, जस्ट का मतलब है, जो फेर हो, यह भी लिख लीजिए, यह भी एक एजेक्टिव है, जस्ट भी एक एजेक्टिव है, और इसका मत कह सकते हो, निश्पक्ष को बोलते हैं, इंपार्शियल कह सकते हो, घिक, नॉन्पार्टीजन कह सकते हो, जो निश्पक्ष हो, सबके साथ समान वेवहार करें, इवन, माइंडेट हो, है न, रिजिलियंट BUT जस्थ तो लेकिन नियायсолचित है, मतलब समान है, यहा सक्त मान ली वोनो, सेंटेंस में जहां आप विरोधावाज देखोगे, वहां पर बट लगाते हैं तो आपने देखा कि यहां पर विर बस द वो महते हैं तो यहां नेगेटिव होता है, यहां पॉजिटीव porta नेगेटिव महाल लो सक्ट मหाल लोडन लो कठोर महाल लो और यह जस्ट हो जाएगा क्या समान जो सबके साथ समानता का विभार करें वो होता है जस्ट किसको लेकर लिखा गया है इनेशनल मॉनिटरी फंड है अंतराष्टे मुद्राकोश है इसके एकोनोमिक आउटलुक को लेकर आउटलुक जो होता है वो व्यूपॉंट होता है आउटलुक का मतलब होता है व्यूपॉंट मतलब दरश्टी कौन या फिर इसे आप क्या कह सकते हो prospect भी कह सकते हो मतलब perspective कह दीजिए perspective नजरिया क्या है, द्रस्टी कौन क्या है क्या सोचते हो, वो outlook है lopsided जो है यह भी लिख लिख लिजे lopsided भी adjective है lopsided adjective है इसका मतलब क्या है जो unbalanced हो यह दिखेगा नहीं आपको यहां से नीचे लिख देता हूँ Unbalanced और इसका मतलब होता है Uneven जो ए संतुलित हो वो Lopsided है Growth का मतलब होता है वरदी, ठीक है अब क्या कहना चाहरा है तो यह article है, इसका title का मतलब तो है कि सक्त, अब यह अंतराष्ट्री मुद्राकोश का जो नजरिया है उसको लेकर लिखा गया है व्यूपोइंट वो लेकर लिखा गया है कि यह नजरिया जस्ट है सब के साथ समानता का विवहार करने वाला है लेकिन है सक्त और आगे कहा गया है कि IMF का जो अंतराष्ट्री द्रस्टी कोण है और साथ में जो एक एसमान या एसंतुलित जो ग्रोथ है उसके बारे में article लिखा गया है ठीक है आगे क्या कहना चाहरा है वो देखो Lopsided Growth मतलब Unbalanced Growth ऐसी Growth जो सब में समान मतलब हर देश में हर जगह पे समान हो ऐसा नहीं है ऐसमान व्रद्धी है That Bypasses That आ रहा है इस Growth के लिए इसकी word Bypass Bypass का मतलब होता है जो Neglect करे उपेक्षा करे Ignore करे है ना वैसे तो बचना भी होता है इसको Avoid भी कह सकते है लेकिन यहाँ पे इसका मतलब Neglect होगा तो Lopsided Growth Growth noun है Lopsided Adjective है ऐसी Growth जो ऐसमान है ऐसंतुलित है जो की क्या करती है Poor Nations को क्या करती है Neglect करती है उनको उपेक्षा करती है Risk यह Growth यहाँ पे यह Growth खत्रा पैदा करती है Risk इसकी Verb है किसके लिए Weighing Down Weigh Down जो है इसका मतलब क्या होता है किसी पर Burden डाल देना Put Burden किसी पर Burden डाल देना किसी को मुश्किल हालातों का सामना करने के लिए खड़ा कर देना To Code Someone To Feel Trouble किसी को समश्या गरस्त हालत में पहुँचा देना यह मतलब होता है तो यह क्या करता है इसका यह खत्रा पैदा कर देता है Global Economic Edifice Edifice का मतलब होता है Large Impressive Building A Large Impressive Building A Large Impressive Building मतलब जो एक बहुती एक शांदार जो एक भवन होता है उसको बोलते हैं या फिर structure को बोलते हैं मैं यहां लिख देता हूँ इसको राइट हैंड साइड Edifice हम देख रहे है Edifice को फिलहाल आप यहां इसके अनुसार जो समझोगे यह noun है इसको आप यो समझ लो कि यह structure का meaning दे रहा है किसका meaning दे रहा है structure का Edifice का मतलब क्या है structure और वैसे Large Impressive Building को बोलते हैं Edifice तो Lobsided जो growth है इसकी verb हो गई Risk अब यह बीच में इस तरह बताया है इसके Lobsided growth के बारे में कि जो ऐसमान या ऐसंतुलित व्रद्धी होती है वो poor nations जो हैं गरीब राष्टर हैं उनकी अन्देखी करती है ठीक है अब यह जो growth है यह यहाँ पे खत्रा पैदा करती है कि जो वैश्विक आर्थिक structure है वैश्विक आर्थिक धाचा है उसको यह way down करती है उस पर दबाव डालती है ठीक है उसको burden में डाल देती है यह इसका मतलब है तो यह तो था हमने headline और सब headline का मतलब समझा है अब मैं बता दूँ कि आप इतने से समझ गए होंगे कि कितने सारे नए words आप सीखने वाले हो यकिन रखिए कि इस editorial में आपको बहुत सारे words सीखने को मिलेंगे कहीं पर भी आपको नहीं जाना है छोड़ कर बीच में एक भी चीज को miss नहीं करना है यह सोच कर कि मुझे तो आता ही होगा आप जब खुद से इस editorial को पढ़ोगे तो you will find कि यह बहुत मुश्किल सा लगेगा आपको लेकिन जब मैं पढ़ा रहा हूँ और से समझ लोगे तो आपको लगेगा बहुत आसान हो चुका है तो आपको end तक बने रहना है session में pen notebook लेकर आपको बैठना है और आपको एक channel आशीस Classes Shorts and Clips यह आपको subscribe कर लेना है आशीस Classes Shorts and Clips यह आपको subscribe कर लेना है इसके videos, काफी सारे videos यह upload किये जा चुके हैं यह shorts videos यह चोड़ी-चोड़ी clips जो होगी वो upload यहां पे की जाएंगी आगे भी इसका link आपको per day जो आपका टेलेग्राम चैनल है वहाँ पर आपको इसके videos का link डाला जाता है तो वहाँ से आप subscribe कर सकते हैं बेल आइकन भी click कर लीजिएगा ताकि notification भी मिलता रहे और साथ ही में आपको आशिस Classes Quiz के नाम से एक channel दे रखा है टेलेग्राम चैनल आशिस Classes Quiz इस पर आपको per day questions मिल रहे हैं practice questions यह भी आप join कर लीजिए यहाँ पर आप questions प्रेक्टिस कर सकते हैं यह कुछ information थी अब हम विस्तार से इसको पढ़ेंगे बस एक नजर बना के रखिए कहीं पर भी आपको अपना ध्यान नहीं भटकाना है पूरा ध्यान से पढ़िएगा थोड़ा सा मुश्किल editorial है क्या कहना चारा है the international monetary funds अब ये अंतराष्ट्री मुद्राकोष अपोस्ट्रोफे है तो इसका latest update मतलब जो नया नया update आया है हाल फिल हाल जो update आया है क्या to it से word economic outlook और update किसमें किया है इसने अपने वैश्विक आर्थिक दरश्टी कॉर्ण में ये update posit करता है positive यहाँ पे एक नया word आ गया positive का मतलब लिखेंगे positive एक verb है इसका मतलब आप लिखिए या तो होता है put forward put forward प्रस्तूत करना होता है या suggest संकेत देना तो यह यहाँ जो update इसने किया है अपने नजरीये में अपने दरश्टी कॉर्ण में यह यहाँ बताता है संकेत देता है global economic showing science कि वैश्विक आर्थिक विवस्ता जो है उसमें showing science global economy showing science of having weathered its most recent challenges कि जो वैश्विक आर्थिक अर्थिवस्ता है वैश्विक अर्थिवस्ता है उसमें संकेत नजरा रहे है कि यह weather कर चुका है having के साथ third form है तो perfect participle होता है और इसका मतलब है ऐसा करने के बाद having weather का लिख लीजिए मतलब weather का वैसे तो मोसम होता है लेकिन जब weather verb के रूप में काम करे तो इसका मतलब होता है survive करना कि ये इन चीजों से निकल कर आ चुका है बाहर survive करना कह सकते हो या इसका overcome कह सकते हो काबू पाना या इसका surmount कह सकते हो काबू पाना ठीक है तो ऐसा करने के बाद कैसा करने के बाद काबू पाने के बाद its most recent challenges जो हाल ही में नएने challenges सामने आए थे हाल फिलाल के उन सब पर काबू पाने के बाद अब challenges कौन कौन से हैं समझाया है including लगाकर including preposition होता है कह रहा है the bank collapses, bank धराशाई हुए, कहां कहां पे US और Switzerland में and likely, मतलब इसमें ये भी शामिल है, ये challenges भी इसने पार कर लिये जिसके अंदर की US के bank और Switzerland के bank भी खतम हो गए, धराशाई हो गए है ना, और इसने इन चीज़ों को survive कर लिया, इन चीज़ों पर काबू पा लिया and likely poised, और अब ये वैश्वी कार्थी के वश्ता जो है, वो अब poised है poised का मतलब लिखो, poised का मतलब होता है तयार poised है, वो executive है, इसका मतलब होता है ready या prepared या तो इसे कहोगे ready, या इसे कहोगे prepared, तयार है, ये तयार है किसके लिए, likely poised, likely मतलब संभावी तरूप से, poised है, expand, expand का बढ़ाना, by 3% in 2023, 2023 में इतने परतिशत तक वरद्दी होने की संभावना है, बढ़ने की संभावना है, ये कहना चा रहा है, थोड़ा सा लंबा हो गया है, हमने सारे words तो note करी लिए, अब मैं आपको बता रहा हूँ, वो ध्यान चा सुने, कि क्या मतलब हुआ, जो अंतराश्ट्रे मुद्राकोश है, उसका एक अपडेट आया है, अपडेट इसने किया है, अपने वैश्विक आर्थिक दरश्टी कौन में, ये अपडेट दिखाता है, कि ग्लोबल एकोनॉमी जो है, वैश्विक अर्थेवस्ता जो है, अब वो अपने हाल फिलाल के च इस्पेंड होने के लिए, कितने परतिशा तक 3% तक 2023 में, कुछ बातें और काम की हैं, वो बता देता हूँ, जब भी पर्टिकुलर येर की बात आप करते हो, कि आप इसी वर्ष की बात कर रहे हो, इसी मन्त की बात कर रहे हो, तब हम इनका प्रियोग करते हैं, जब हम इसकी बाता है, तो 3% तक की बात है, ठीक है, इससे पहले कहानी जो थी, उसमें आपने देखा, अपडेट जो है, वो सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब है, वो पोजिट्स है, ठीक है, इसके अलावा, having के साथ third form of perfect participle होता है, इसका मतलब ऐसा होने के बाद, including है वो preposition होता है, इसका मतलब, including, excluding, दोनों ही preposition होते है, including मतलब समेत, excluding मतलब के बगैर, अच्छा जी, US के पहले दे लगता है, ये ध्यान रखियेगा, ऐसे देशों के नाम जिनके साथ में, United शब्जोड रखा होता है, उन सभी के साथ में हम दे लगाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, likely का मतलब possibly होता है, संभावित रूप से होता है, to expand जो है, वो infinitive है, two के साथ base form, ये सारी कहानी समझ में आ गई, आगे बढ़िये, आगे कह रहा है, but the funds marginal 20 basis points upgrade, इतनी बात है तो ठीक है, यहां तो positive sign दिखाएं है, International Monetary Fund का जो अपडेट की है, इसने अपने viewpoint में, ल बीस basis points का मतलब point two zero, upgrade इसने किया, अपने अपरेल के projections में, projections का मतलब होता है, अनुमान, projection का मतलब क्या होता है, अनुमान, projection noun है, projection की word category डाल लीजिए, noun है, इसका मतलब क्या होता है, अनुमान projection का मतलब क्या है gas कह सकते हो speculation कह सकते हो ठीक है अनुमान तो इसका जो अनुमान है उसमें इसने 20 basis point की marginal सी व्रद्धी की which were released which are a projections के लिए ये वो projections है जिनको release किया गया था ये passive है work के साथ third form in the wake of in the wake of का मतलब लिखिए ये एक phrase है फ्रेज का मतलब है जो group of words होता है जो शब्दों का समू होता है उसे हम बोलते हैं फ्रेज तो इसको हम डाल देते हैं फ्रेज क्योंकि यहाँ पे चार शब्दे हैं एक in है एक दे है एक wake है और एक of है in the wake of का मतलब होता है following क्या मतलब होता है following, के चलते है ना, या के कारण या के पीछे-पीछे है ना, तो किसके चलते किसके कारण, तो यहाँ पे कह रहा है कि इनको release किया गया था, किसके बाद banking failures के बाद, bank जब fell हो गए थे, bank जब collapse हो गए थे, उसके बाद इन्होंने एक आकड़ा बताया था, उसमें इन्होंने 20 basis point का इजाफ़ा किया point 20 का इजाफ़ा किया है, and concerns और चिंताओं के बाद, concerns चिंताओं at the time, उस समय, about the then yet to be resolved US date ceiling standoff, ceiling का मतलब लिखी है upper limit ceiling का मतलब होता है upper limit, उपरी सीमा, standoff का मतलब होता है गती रोद, इसको dead log कहते हैं, noun है यह, dead log कहते हैं great log कहते हैं, यह होता गती रोद, yet to be released result का मतलब, जिससे अभी तक हल नहीं किया गया result है, इसका मतलब हल करना, जिससे अभी तक result नहीं किया गया US date ceiling, US date date का मतलब courage, US के जो courage की सीमा है, उसका जो तिरोध बना हुआ था कि इससे उपर करजा नहीं होना चाहिए है ना उसकी बात कर रहा है तो कहरा क्या है कि लेकिन फंड का marginal 20 basis point का upgrade ही रहा अपने अपरेल के projections में अपरेल में इसने एक आंकड़े बताए कि ऐसा ऐसे growth रहेगी उसमें point two zero की वरद्धी की बीच में बता दिया इसने अनमान कब की बात है यह अनमान लगाई थे तब जब bank collapse हो गए थे और वहाँ चब चिंटाएं थी उस समय जब US की date ceiling stand up बना हुआ था जब US का कर्ज की उपरी सीमा एक निश्चित मतलब एक उससे उपर या उससे नीचे नहीं आ रहा था उतने ही कर्ज चला आ रहा था और उसको resolve करना बाकी था उस समय does little, does किसके लिए आ रहा है ये जो upgrade है इसके लिए इसकी verb है does ये does का मतलब यहाँ पे है nothing याद रखना little के बाद जब noun लगाते हो तुम तो इसका मतलब होता है no, नहीं और little के बाद जब noun नहीं लगाते हो ये खुद pronoun का का काम करता है तो इसका मतलब होता है nothing तो ये कुछ कुछ भी नहीं करता है, to provide reassurance, पुने आसवाशन देने के लिए, provide का मतलब प्रदान करना, reassurance का आसवाशन, that the world economy is out of the woods, किस बारे में, कि वैश्वी करतेवस्ता जो है, out of the woods है, out of the woods का मतलब होता है, out of danger है, खत्रे से बाहर है, out of the woods एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है, out of danger, खत्रे से बाहर, यहां तक की बात फिर समझ लो, कि fund का जो marginal beast basis point का upgrade है, यह upgrade, मतलब इसने अपने जो भी projections दिये थे, अपरेल में, अनुमान लगाए थे, उनमें point beast का वर्दी की है, यह जो है, यह बिल्कुल भी, यहां assurance नहीं दे रहा है, reassurance का आश्वासा नहीं दे रहा है की conjunction है, कि word economy, word economy की verb is है, कि यह out of the woods है, मतलब खत्रे से बाहर है, बीच में समझाया projections के बारे में, यह projection release कब किये गए थे, जब banking failure हुआ था उसके बाद, और जब चिंटाय चल रही थी कि US की date ceiling, standoff आ गया था, कि वहां तक का करजा बना हुआ था, उससे नीचे नहीं हो रह था करजा, उसको resolve करना बागी था, उसके बाद यहां पर projections दिये गए थे, उसकी कहानी, ठीक है, आगे दे रखा है, as the IMF chief economist, Pierre A. Olivier, यह क्या है, गोरिंचस, ठीक है, तो यह IMF के chief है, फ्रांस के नागरिक हैं यह, IMF के जो मुख्य economist है, chief economist है, मुख्य अर्शास्त्री है, ना उनने क्या किया, caution, caution मतलब चेताया, warn किया, चेताया, on Tuesday, जब हम particular किसी day या date की बात करते हैं, तो उन लगता है, क्या कहा, many challenges still cloud the horizon, इन्होंने कहा कि अभी भी बहुत सारे challenges है, जो कि मंडरा रहे हैं, यह cloud the horizon जो होता है, एक phrase होती है, पहले तो यह समझो, कि यह जो तुमार एक मिनिट, एक तो यह तुमारा एक समझो कि still जो है, इसका मतलब होता है even now, इस थिल का मतलब क्या होता है, even now, यह एक adverb होता है, cloud the horizon, जो है, यह एक आपका phrase है Cloud the horizon Cloud the horizon ये क्या है? ये एक phrase है क्या मतलब होता है इसका? कोई भी खत्रा जो भविश्य में appear हो सकता है A danger A danger that can appear in future जो भविश्य में जो खत्रा पैदा हो सके जो सामने आ सके उसको बोलते हैं Cloud the horizon तो ये जो IEMF के Chief Economist है, Olivier जिनका नाम है Pierre Olivier इन्होंने मंगलवार को चेतावनी दी कि बहुत सारे challenges many challenges की verb many challenges की verb क्या है? Cloud, ये verb की first form है clouded, clouded, second, third form होती है ये भी मंडरा रहे हैं while some adverse risk adverse का लिख लो unfavorable unfavorable या फिर लिख लो negative जो नकारात्मक या विप्रीथ खत्रे हैं, have moderated वो क्या हो चुके हैं? moderate हो चुके हैं balance हो चुके हैं, थोड़ा कम हुए हैं while है, वो विरोधाभासी conjunction है, विप्रीथ बाते करेगा हालांकि कुछ adverse risk हैं कुछ विप्रीथ खत्रे थे कुछ ऐसे risk थे, जो adverse थे जो की अब क्या हो चुके हैं? moderate हो चुके हैं present perfect tense है, have के साथ third form the balance remains tilted to the downside लेकिन balance the balance मतलब जो बाकी चीज है remains tilted, वो अभी भी जुकी हुई है ठीक है मतलब कुछ तो adverse risk हो चुकी है थोड़ी कम लेकिन फिर भी बचा कुछी चीज़े जो है वो अभी बनी हुई है balance की verb है remains tilted मतलब जुकना tilt का मतलब होता है incline करना जुकना ठीक है तो यह अभी भी जुकी हुई है downside मतलब नीचे की ओर ठीक है repeat कर रहा हूँ यहाँ पे इन्हों ने मंगलवार को चेतावनी दी कि बहुत सारे challenges अभी भी मंडरा रहे हैं खत्रे मंडरा रहे हैं हलांकि कुछ जो विपरीत खत्रे थे adverse risk थी वो थोड़ी कम हो चुकी है लेकिन अभी भी बाकी चीद जो है वो जुकी हुई है किस तरफ नीचे की तरफ ठीक है मतलब खत्रे अभी भी बाकी है that risk abound abound का मतलब होता है be plentiful abound एक kriya है इसका मतलब होता है be plentiful बहुत सारी मात्रा में होना बहुत अधिक संख्या में होना अब देखिए ये बात की risk abound खत्रे बहुत ज़्यादा है खत्रे तो plentiful है both known and unsighted की दोनों ही है कुछ खत्रे ऐसे हैं जिनको बारे में पता है कुछ ऐसे हैं जो unsighted है sight का मतलब द्रस्टी होता है unsighted जो दिखाई नहीं दे रहे है जिनको देखा नहीं गया है both के साथ में end लगेगा ध्यान रखेंगे ठीक है ये जो मैं इतना चिल्ला चिल्ला के पढ़ाता हूँ आपको ये जो मैं आपको एक बातें बताता हूँ इसलिए है कि आप लोग हर बात को नोट करेंगे और जब next session देखेंगे तो उसको पढ़कर आएंगे revision करके आएंगे क्योंकि जब तक आप नहीं सीखेंगे तब तक मेरा ये करना सार्थक नहीं है आप चाहते हैं कि जो सिखाने वाला है जो tutor है आपका उसको भी satisfaction मिले तो आप में improvement आना चाहिए और improvement आएगा आपकी खुद की मेहनत से है ना मेरी मेहनत से improvement नहीं आएगा मेरी मेहनत से तो आप इतना ही है कि ठीक है guidance मिल रहा है direction मिल रहा है बाकि ultimately मेहनत वो खुद करनी पड़ेगी क्या कह रहा है that risk abound कि खत्रे जो है अभी क्या है बहुत सारी मात्रा में है बहुत अदिक संख्या में है दोनों प्रकार के खत्रे है known भी है और uncited भी है पता है उन खत्रों के बारे में ऐसा भी है uncited है मतलब जिनके बारे में नहीं पता है जिनको नहीं देखा गया, ऐसा भी है, तो यह जो चीज है, that आ रहा है, इस चीज के लिए, ठीक है, would be an understatement, understatement का मतलब एक होता है, exaggeration, है ना, इसको मतलब तो होता है, अतिश्योक्ति, बढ़ा चड़ा कर बोलना, और एक किसी चीज को बोलना है, उससे भी कम बोलना, तो य यह would be, would be मतलब ऐसा होगा, imaginary sentence है, कलपना कर रहे हो, कि जब तुम कह रहे हो, कि खत्रे बहुत ज़्यादा है, इतना कहना परियापत नहीं है, इससे भी कहीं ज़्यादा चीजे है, for starters, starters, जिन्होंने start किया है, अभी कुछ चीजे, ठीक है, starters के लिए, दो सबसे बड़ी जो appreciably का मतलब नोट करो, appreciably यहाँ पर adverb है, appreciably यहाँ पर क्या है साब एड़ब, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है considerably, या significantly, बहुत ज़्यादा, significantly भी कह सकते हो, और considerably भी कह सकते हो, बहुत ज़्यादा, देखो भरा पड़ा है आज का session vocabulary से काफी नई चीज़ें आपको सीखने को मिल रही है तो starters के लिए जो दो सबसे बड़ी अर्थेवस्ताइं है नाम बता दिये ये वाले अब ये अर्थेवस्ताओं की verb है have slowed, have के साथ third form लगनी ही है present perfect है, वो धीमी पड़ चुकी है और धीमी भी कितनी बहुत ज़्यादा and face और इनका ये सामना कर रही है increased uncertainty मतलब increased मतलब बढ़ी हुई uncertainty मतलब एनिश्चिता और काफी ज़्यादा एनिश्चिता का सामना कर रही है amid global and domestic headwinds headwind का मतलब क्या होता है headwind का मतलब होता है adverse situation दो प्रकार की wind होती है एक होती है headwinds, एक होती है tailwinds headwind जो होती है वो सामने से आती हवा और सामने से हवा है तो definitely आपको गती नहीं मिल पाएगी आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा और एक पीछे से हवा आए तो आप वो गती मिलती है तो वो favorable condition होती है तो अगर condition विप्रीत है तब तो करोगे headwinds और अगर condition आपके पक्ष में है तो उसको बोलोगे tailwinds ठीक है? तो यह adverse situation है विप्रीत परिस्तितियां है तो यह कह रहा है कि अमिड मतलब के बीच? तो देखो वैश्विक इस तर पर देख लो या घरिलू इस तर पर देख लो स्तितियां विप्रीत है इस बीच यहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा एनिश्चिताओं का सामना भी करना पड़ रहा है किसको यूएस को और चाइना को इन दे यूएस, यूएस की अगर बात करें जो बी सर्पलस था जो भी अतरिक्त राशी थी है ना, किस से आया पैंड़मिक एरा कैश ट्रांसफर पैंड़मिक वाले काल में पैंड़मिक वाले समय में जो कैश ट्रांसफर हुआ था नगदी का ट्रांसफर हुआ था made to help families अब यह जो surpluses जो थे अब surpluses की वर्ब है made to help families tied over the distress road by COVID-19 road का मतलब लिख लो caused के कारण tied over का मतलब लिख लो survive करना surmount करना मतलब एक प्रकार से उभरना ठीक है तो क्या कह रहा है जो भी surpluses थे COVID वाले समय के अदर जो cash transfer हुआ था वो made to help families वो किसलिए किये गए थे यह इसलिए किये गए थे जाकि परिवारों को help मिल सके किस से help मिल सके इस आपदा से इस आपदा पर काबू पाने के लिए distress का मतलब क्या होता है संकट distress का मतलब क्या होता है संकट आप इसे क्या कह सकते है संकट कह सकते है संकट मतलब adverse situation कह सकते है distress का मतलब यह है किस कारण संकट पैदा हुआ था COVID-19 के कारण and the cost of living crisis in its aftermath और उसके बाद में जीवन जीने की जो cost of living जो होती है जीवन जीने की जो पैसा चाहिए वो संकट पैदा हो गया था in the aftermath aftermath का मतलब होता है के परिणाम सोरूप aftermath का मतलब होता result noun है यह have all but depleted all but का मतलब होता है nearly all but का मतलब यह भी होता है इसके अलावा सब except all लेकिन इसका मतलब यहाँ है nearly depleted का मतलब होता है 6 हो जाना कम हो जाना reduce हो जाना weaken हो जाना कमजोर पढ़ जाना erode हो जाना यह सब खतम हो गए हैं यह सब कमजोर पढ़ गए हैं फिर समझ लीजिए US के अंदर जो भी surplus था जो pandemic era cash transfer से आया था ठीक है यह किसके लिए किया गया था अत्रिक्त यह जो धन्राशी है किसलिए दी गई थी यह परिवारों की help करने के लिए दी गई थी ताकि वो COVID-19 के कारण जो उनको संकट पैदा हुआ है उस पर काबू पा सकें और साथ हमें जो cost of living crisis आ गया था इसके परिणाम सोरूप यह सब जो चीजे हैं यह जो surplus हैं यह क्या हो चुके हैं खत्म हो चुके हैं अब surplus रहा ही नहीं है इसको reduce भी कह सकते हो इसको end भी कह सकते हो deplete का मतलब 6 हो जाना भी होता है deplete का मतलब exhaust हो जाना भी होता है खत्म हो जाना भी होता है ड्रेन भी होता है ये इसके exact meaning इस context में सही बैठेंगे ये result था ही तो जितना भी surplus आया था pandemic एरा cash transfer से जो परिवारों की help करने के लिए दिया गया था ताकि वो COVID-19 के कारण जो संकट पैदा हो उसका सामना कर सके और cost of living जो crisis है उसका सामना कर सके इसके परिणाम सुरू जो पैदा हो गया था ये सब surplus जो है जो अतरिक्ट पैसा था वो सब खत्म हो चुका है ठीक है China's post reopening rebound rebound का मतलब लिखिए bounce back bounce back फिर से उचाल आना आप इसको spring back भी कह सकते है spring back फिर से उचाल आना ठीक है तो कहरा China का जो post reopening rebound post reopening मतलब वापस से lockdown के बाद वापस से market खुला उसको reopen कहा गया है और post reopening का मतलब हो गया उसके बाद के जो bounce back किया था उसके बाद एक बार से उचाल आया था है ना उस चीज ने has begun to fizzle out fizzle out का मतलब होता है die down धीरे धीरे खत्म हो जाना to end slowly die down होता है fizzle out वो भी धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो गया है begin जो है वो begin की third form है एक होता है begin इसकी second form होती है begin और इसकी third form होती है begin यह इसकी first form, second form, third form है begin, begin, begin बात समझ में आ रही है तो क्या कहना चाहरा है कि चाइना का जो reopen करने के बाद एक bounce back हुआ था वो bounce back ये rebound की verb है has begun ये शुरू हो गया है धिरे धिरे खत्म होना with the economy floundering on the shoals of a contraction on the shoals of का मतलब मान लो इसके कारण ठीक है वैसे shoals तो मचलियों का समूँ होता है या बहुत बड़ी भीड को बोलता है लेकिन यहाँ पे on the shoals of का मतलब मान लो इसके कारण flounder का मतलब होता है struggle करना flounder का मतलब क्या होता है struggle करना, संघर्ष करना अब यहाँ पे अर्थेवस्ता जो है वो संघर्ष कर रही है किसके चलते संघर्ष कर रही है contraction के चलते contraction क्या होता है reduction, संकूचन in the key real estate sector की का मतलब होता है important, vital जो महत्तुपूर्ण real estate वाला छेतर है उसमें संकूचन हुआ है इस कारण से यहाँ पे अर्थेवस्ता संघर्ष कर रही है combined with weakening consumption इसके साथ साथ combined with का मतलब है इसके साथ साथ और कौन से factor है weakening consumption consumption यहाँ कमजोर पढ़ रहा है उपभोग यहाँ कमजोर पढ़ रहा है and slumping slump का मतलब है slowing और धीमा पढ़ रहा है मंदी यहाँ पे देखने को मिल रही है overseas demand में overseas का मतलब होता है foreign विदेशी demand में यहाँ कमी देखने को मिल रही है for its export किसके लिए इसका निरियात के लिए इसका निरियात भी नहीं हो पा रहा है फिर समझ देजिए यहाँ चाइना में क्या हुआ चाइना में जो reopen करने के बाद market को bounce back आया था वो धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो गया है अर्थेवस्ता वहाँ किस अंगर्श कर रही है किसके चलते संगर्श कर रही है जो मुख्य real estate sector है उसमें contraction के चलते और साथ-साथ में यहाँ पे consumption लाइक करके जाएं अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मिलते हैं कल ठीक शाम पांच बजे तब तक किले नमस्कार थेंक्यू वेरी मच्च